हम आपको एचेजबी 157 बिलेंडर में से स्वीच चेन करने का तरीका दिखा रहे हैं स्वीच चेन करने के लिए ये स्क्रू डाइवर और ये प्लायर की जरूरत पड़ेगी सबसे पहले हम ये पाइप आउसिंग को इस तरह से निकालेंगे उसके बाद ये सोप इसको इस तरह से निकालेंगे अब हम ये फ्रंट कवर के स्क्रू को इस तरह से निकालेंगे और बेक कवर के स्क्रू को निकालेंगे उसके बाद ये सोप इस रिंग को इस तरह से निकालेंगे इस तरह से निकालेंगे अब हम स्विच को इस तरह से निकालेंगे इसके कनेक्शन को इस तरह से निकालेंगे अब हमारी स्विच पुरी तरह से निकल गई है अब हम यहाँ पे नई स्विच फिट करेंगे सबसे पहले हम स्विच का कनेक्शन करेंगे स्विच के एक वायर को पाउर कोड के रेड वायर के साथ और स्विच के दुसरे वायर को मोटर के रेड और एलडी के रेड के वायर के साथ इस तरह से कनेक्शन करेंगे अब हम स्विच को इस तरह से भी ठाकर स्विच केप को इस तरह से रखेंगे स्विच के रखेंगे उसके बाए फ्रांट और बेक कवर को इस तरह से फिट करके तिना स्कुरू फिट करेंगी ग्रांट और वाला राओ फिट करेंगी करेंगी है इसको इस तरह से रख कर फिट करेंगे और यह LED इसको इस तरह से फिट करेंगे अब मारा ब्लेंडर रेली हो चुका है अब मारा ब्लेंडर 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 रेली हो चुका है